कल मैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गया था, हमारे यहाँ का जो जिला अस्पताल है वहाँ के मैं सर्जिकल वार्ड में गया था, जहाँ पर प्रेग्नेंट वुमेन जो होती हैं उनका सिजेरियन होता है, डिलीवरी होती है ऑपरेशन के द्वारा जो बच्चा होता है, तो उस वार्ड में गया। वहाँ पे कई पेशेंट मैंने ऐसे देखे, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ दोस्तों आपसे। कई पेशेंट ऐसे देखे जहाँ पर cannula लगा हुआ था, we go जिसको कहते हैं, वहाँ पर सूजन आ गई थी और दर्द हो रहा था। एक महिला का जब we go निकाला गया, cannula जब निकाला गया, तो वहाँ पर से पस निकला और जो ब्लैक कलर का जो इस ब्लड होता है, बेकार ब्लड इकट्ठा हो जाता है, वो निकला। तो उसको काफ़ी पेन हो रहा था, इसके साथ ही उसको फीवर भी आने लगा था। तो ऐसा क्यों हो जाता है, क्यों ये गलत तरीके से cannula लग जाता है, और अगर इन्फेक्शन हो जाता है वहाँ पर, सूजन आ जाती है, तो उसको कैसे ठीक करना चाहिए, कौन सी मेडिसिन दी जाती हैं इस कंडीशन में और कैसे इसको मैनेज करना चाहिए। दोस्तों कई बार क्या होता है, आपके क्लिनिक पर भी कई ऐसे पेशेंट्स आते हैं जिनको cannula या फिर we go लगाना पड़ता है। क्यों लगाना पड़ता है आप सभी लोग जानते हैं। जब उसको ivfluids देने होते हैं या फिर इंजेक्शंस देने होते हैं, लगातार दिए जाते हैं, तो cannula या फिर we go लगा देते हैं और उसी में इंजेक्शन या फिर ivfluids लगते रहते हैं, तो इस पर्पज़ से इसको लगाया जाता है। लेकिन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में क्या हुआ, उस हॉस्पिटल में, मैं नाम किसी हॉस्पिटल का नहीं लेना चाहता हूँ, मैं बस छोटी सी चीज़ थी, सोचा आपको शेयर कर देता हूँ, आपको कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस ज़रूर इस वीडियो से मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे थोड़ा सा भी इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें जो भी प्रैक्टिस करते हैं, और अगर चैनल पर नए इसको subscribe ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। तो दोस्तों वहाँ पर जो नर्सिंग स्टाफ था उससे मैंने बात की कि मैंने कहा इन लोगों को दो तीन जो पेशेंट्स थे उनको गलत तरीके का cannula लगा था और गलत जगह पे लगा हुआ था। कई बार क्या होता है, वो जोड़ जो होते हैं यहाँ पे, जहाँ पे मूवमेंट बराबर रहता है वहाँ पे लगा देते हैं, जोड़ों के पास में नहीं लगाना चाहिए, और उन्होंने वहाँ पे लगा दिया। जब नर्स से बात की मैंने, वहाँ का जो स्टाफ था, तो ऐसा लग रहा था कि उसको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, वो बस अपनी नौकरी कर रहे हैं। वो जब पेशेंट आया होगा, दो दिन तक एडमिट रहा, उसको cannula गलत तरीके से लग गया या फिर वो आउट हो गया। cannula क्या होता है, वो नस से बाहर निकल जाता है, वेन से निकल के जो मांसपेशियां होती हैं, जो स्किन होती है या फिर जो ऊपर की, उसमें वो लग जाता है जाके। कई बार क्या होता है, जो हड्डी होती है अंदर की, उसमें भी लग जाता है, तो पेशेंट को काफ़ी दर्द होता है, इन्फेक्शन फैलने का खतरा रहता है। तो उनसे जब मैंने बात की तो उन्होंने कहा कि नहीं, सही तरीके से पड़ा है, आईवी फ्लूइड तो चल रहा है, इंजेक्शन चल रहा है, लेकिन वो ये नहीं देख पा रहे हैं कि उसको जो we go लगा है वहाँ पर प्रॉपर सूजन आ रही है और पेशेंट को बहुत दर्द हो रहा है। जब वो we go निकाला गया दो दिन बाद, तो उसमें से पस निकला और ब्लैक कलर का ब्लड निकला, पेशेंट को काफ़ी पेन भी हो रहा था। अब सोचिए, गलत तरीके से cannula लगने की वजह से उसको आईवी फ्लूइड कितने दिए गए होंगे, इंजेक्शन कितने दिए गए होंगे, उसका हाथ पूरा सूज गया।
कई बार क्या होता है, डॉक्टर जब cannula निकालते हैं, नर्स जब निकालती हैं, we go निकालती हैं, तो कहते हैं कि गर्म पानी से इसकी सेकाई कर देना। कई बार ये ठीक भी हो जाता है सेकाई करने से, लेकिन कई बार क्या होता है, ये ठीक नहीं होता है कितनी भी सेकाई कर लो, क्योंकि इन्फेक्शन हो जाता है, वहाँ पर बैक्टीरिया इकट्ठा हो जाते हैं, ब्लड क्लॉट्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो सेकाई से ठीक नहीं होता है। इसको ठीक करने के लिए प्रॉपर मेडिसिन लेनी पड़ती है, तभी ये ठीक होता है। अगर यही सेम कंडीशन, यही सेम जो मतलब चीज़ हुई है हॉस्पिटल में, अगर आपके क्लिनिक पर हो जाए, सोचिए क्या होगा। पेशेंट के जो साथ वाले होते हैं आपका दिमाग खा जाएंगे, आपका जीना हराम कर देंगे। लेकिन हॉस्पिटल में किसी ने कुछ नहीं बोला। क्यों नहीं बोला? क्योंकि वो जानते हैं हमें कहाँ पे अपना मुंह खोलना है और कहाँ पे अपना मुंह नहीं खोलना है। तो इसलिए ये गलती बिल्कुल ना करें। पहले आपको वेन क्लियर करनी है, ऐसी जगह पे क्लियर करनी है जहाँ पे जोड़ ना हो, मूवमेंट कम रहती हो, ऐसी जगह पे cannula लगाना है। और आपको इंश्योर कर लेना है, पेशेंट से बार बार पूछते रहें दर्द तो नहीं हो रहा है, सूजन तो नहीं आ रही, ये आपको देखते रहना है बीच बीच में। अगर बाई चांस अगर आपके क्लिनिक पे ऐसा हो जाता है, गलत तरीके cannula लग गया था, या फिर वहाँ पर दवा इकट्ठा हो गई है, हिल गया है, cannula आउट हो गया है, तो क्या करना चाहिए, इसमें कौन सी मेडिसिन दी जाती है? सबसे पहले तो सेकाई करने के लिए कहें, गुनगुने पानी में नमक डाल के उसको धुलाइए। अगर उससे भी ठीक नहीं हो रहा है तो एक थ्रोम्बोफोब आती है, ऑइंटमेंट आता है, आप जानते हैं, थ्रोम्बोफोब देना, ये एंटी प्लेटलेट होता है। ये करता क्या है, अगर वहाँ पे क्लॉट्स बन रहे हैं, सूजन आ रही है, थक्का बन जाता है, तो वो डिजॉल्व हो जाता है, पिघल जाता है और सूजन चली जाती है। अगर वहाँ पर इन्फेक्शन हो रहा है, पस बन रहा है, पक गया है, गांठ बन गई है, पस फॉर्मेशन हो गया है, तो इस कंडीशन में क्या करना है, इसके साथ ही आपको एंटीबायोटिक देनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोग एंटीबायोटिक नहीं देते हैं। इसमें सबसे अच्छा वर्क करती है सिप्पोडॉक्सिम। सुबह शाम 200 सौ एम जी की टेबलेट पेशेंट को देनी है और इसके साथ ही आपको जीरोडॉल एसपी देनी है। अगर नहीं है तो एसेक्लोपैरा सेरेसियोपेप्टिडेज में जो होती है एसपी, वो टेबलेट सुबह शाम देनी पेशेंट को। और इसके साथ ही कोई भी पीपीआई ऐड कर सकते हैं, रबेप्राजोल, पेंटाप्राजोल पेशेंट को सुबह खाली पेट खाने के लिए दीजिए। ये ट्रीटमेंट आपको लगातार पाँच से सात दिन तक देना है और धीरे धीरे आप देखेंगे उसकी जो गांठ थी या फिर वहाँ पर इन्फेक्शन था cannula लगने की वजह से, वो धीरे धीरे ठीक हो जाता है और पेशेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये सावधानी ज़रूर रखनी चाहिए, इतना ट्रीटमेंट देते हैं तो अगर इंजेक्शन की गांठ है या फिर cannula की गांठ है वो जल्दी ही ठीक हो जाती है। तो सावधानी रखिए, आपको we go लगाना आना चाहिए और कहाँ पर लगाना है ये बहुत ही ज़रूरी जानना होता है। छोटा सा video था दोस्तों, सोचा अपना एक एक्सपीरियंस है आपको शेयर करूँ, कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। अगर इससे रिलेटेड और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। Instagram मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं।